Hello friends, kaurtrends channel पे आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे types of beauty blender and their uses. किस तरह के स्पॉन्ज किस तरह के मेकअप के लिए यूज़ होते हैं, हर शेप का अलग-अलग यूजेस होता है। सबसे पहले जो बात करेंगे वो है स्पेड स्पॉन्ज। ये यूज़ होता है perfect for correcting the small error. Makeup करते वक्त अगर छोटा मोटा मेकअप ख़राब हो जाए तो उसको ठीक करने के लिए ये स्पॉन्ज यूज़ होता है। इसके बाद जो सेकंड स्पॉन्ज है वो है sculptor sponge. Perfect for heavy application of foundation and use for highlighting and contouring with liquid makeup. Liquid makeup जब भी करना हो तो उसको कंटोर करने में और हाईलाइट करने में ये जो स्पॉन्ज है यही यूज़ होता है। इसकी जो एप्लीकेशन है वो लिक्विड मेकअप के टाइम ही सिर्फ काम में आती है। इसके बाद जो थर्ड है टीयर ड्रॉप स्पॉन्ज। इसका जो टिप पार्ट यूज़ होता है वो होता है, अम, जो स्मॉल एरियाज़ होते हैं जैसे आँख के पास, उसको कंसील करने में। और जो इसका राउंड बेस होता है वो यूज़ होता है फेस पे ब्लेंड करने के लिए। दोनों जो पार्ट्स होते हैं दोनों का डिफरेंट डिफरेंट यूजेस होता है। इसको बोलते हैं टीयर ड्रॉप स्पॉन्ज। ये है सेलुलोज क्लिंजिंग स्पॉन्ज। इसका काम होता है जो भी फेस पे मेकअप किया हो उसको इजीली रिमूव करने में या फिर फेस मास्क इजीली रिमूव कर सकते हैं। जो, अ, पोर्स होते हैं उनको अच्छी तरह से क्लींस कर सकते हैं। ये है फ्लैट एंड स्पॉन्ज। इसका जो, अ, यूज़ होता है वो होता है चीक और नोज को कंटोर करने में, मीनिंग नाक को अच्छी तरह से ब्लेंड करना है नाक के साइड्स को, उससे बोलते हैं कंटोरिंग। इसके बाद आते हैं माइक्रोफाइबर मेकअप स्पॉन्ज। ये यूज़ होता है, use it for blush, bronzer और any other type of powder application. जब भी पाउडर लगाना है फेस पे, ब्लश पे ब्लश करना है या ब्राउन्स कर, ब्राउन्जर लगाना है तो ये यूज़ होता है। आर ग्लास beauty blender का जो एप्लीकेशन है ये यूज़ होती है बीबी और सीसी क्रीम को यूज़ करने में। जब भी इसकी पॉइंटर टिप को यूज़ करना है तो इसको भी स्मॉल जो हमारे फेस पे एरियाज़ होते हैं उनको कवर करने में इसका यूज़ होता है, और स्पेशली बीबी और सीसी क्रीम के लगाते टाइम। और उसके बाद आती है सिलिकॉन येल स्पॉन्ज।
They will not work for powder, they are used for liquid and cream makeup. जब भी लिक्विड या क्रीम मेकअप यूज़ करना है तो सिलिकॉन जेल स्पॉन्ज यूज़ होती है। इसके बाद आती है कॉटन पाउडर पफ। ये यूज़ होता है जब भी फेस पे लूज़ पाउडर लगाना हो या फिर ज़्यादा एरिया कवर करना हो, तभी ये पाउडर पफ टाइप लगता है, जैसे पुराने टाइम पे पाउडर पफ यूज़ होते थे। ये है राउंड फ्लैट स्पॉन्जेस। ये यूज़ होते हैं जब भी फाउंडेशन लगाना है या फिर पाउडर लगाना है, जैसे कि वो हम देखते हैं फाउंडेशन में ये पहले से ही होते हैं। इसके बाद आते हैं mushroom makeup sponges, used over cheek, forehead, large area to apply blush और कंटूर शेडोज़। जब भी फेस पे बड़े बड़े हमारे जो फेस पे बड़ा एरिया है जैसे चीक, फोरहेड है, उनको कवर करने में यूज़ होते हैं। ये थे कुछ beauty blenders या जिनको स्पॉन्जेस बोलते हैं, उनको कैसे यूज़ करना है हमने आज बात की। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मेरे को बता सकते हो, और आगे आप beauty blenders या फिर मेकअप के रिगार्डिंग किस तरह का वीडियो देखना चाहते हो वो भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। Thank you.